फ्रेंट्स इसमें दिया गया है man is facing north east direction कोई man है जो north east अब जे north है जे east है तो man north east जाने की जे हुई आपकी north east direction इस direction में देख रहा है फ्रेंट्स नाइंटी क्लाक्वाइज दोनों एड हो जाएंगे तो बन एटी डिगरी क्लाक्वाइज बनेगा और थार्ड है बन एटी डिगरी एंटी क्लाक्वाइज तो दोनों opposite होंगे तो माइनस होंगे जाने की जीरो आगया आपका अंसर जहां पे वो था दहीं पे रहा तो राइट अंसर सेम रहेगा नाथ इस नाथ इस ड्रै्टिशन हो फ्रेंस जेती आपके टाइक छेंड एंगल बेस्ट अब हम करेंगे टाइप थर्ड शएड़ बेस्ट फ्रेंज ताइप थर्ड श एड़ बेस्ट शएड़ क्या टाइम में संन का कंसाक बड़ा माहिन रखता है य जहां थो बागी क्वेष्ट मै morning की, जा evening की अगर होगी वर, morning की तो sun rise होगा rise होगा east से front sun rise होगा east से अगर कोई person north देख रहा है कोई दूसरा south देख रहा है तो north का left होगा और इसका right होगा जानी की shadow इसके left में पड़ेगी और इसके right में same friends अगर बात होगी evening की, शाम की तो sun set होगा best में जह east direction होगी sun rise east direction में होगा तो sun set होगा best में तो friends इसका जे right होगा जे left होगा इसका जे left होगा जे right होगा तो friends जब sun set हो रहा होगा तो इसकी shadow right में पड़ेगी इसकी left में पड़ेगी चलिए friends example के साथ चलते हैं इसमें लिखा गया है one early morning सुबह की बात है A and B standing back to back A और B एक दूसरे की तरफ कमर करके खड़े हैं जानी कि यह है A और B दो परसन है हमें जे नहीं पता है एक ओन है लेकिन इतना दिया है कि back to back खड़े हैं जानी कि एक इस तरफ देख रहा है तो दूसरा इस तरफ बन अर्ली मानी सुबह की बात है तो sun rise होगा in the east direction इस तरफ होगा तो इसका left में shadow पड़े ही इसके right में फ्रेंट अब बोला है दा shadow आप A false exactly to his left A की shadow उसके left में पड़ रही है फ्रेंट अब left में पड़ रही है इस जाने कि यह हुआ तो फिर यह बी होगा find the direction in which B is facing तो बी किस तरफ देख रहा है अब जे friends direction जे होती है जे east है जे west है जे south है तो बी किस तरफ देख रहा है south direction में तो right answer होगा south direction चलिए friends और example ले लेते हैं friends इसमें दिया गया है in an evening शाम की बात है a and b were standing back to back a और b back to back खड़े है शाम की बात है तो sun set होगा best direction में इसके right में shadow पड़ेगी इसके left में तो friends a and b were standing back to back the shadow of a falls exactly to his left a की shadow बिलकुर उसके left तरफ पड़ रही है अब left में इसकी पड़ रही है जानी कि यह हुआ और यह बी होगा friends find the direction in which b is facing direction बतानी है कि b किस तरफ देख रहा है तो friends b देख रहा है north तो right answer होगा नार नेस्ट में दिया गया है one early morning सुबह की बात है तो friends सुबह की बात है तो sun rise होगा in east में a and b were standing face to face a और b एक दूसरे की तरफ face करके खड़े हैं the shadow of a friends face to face खड़े हैं तो इसका जे left होगा इसका जे right होगा जानी कि इसके light में shadow पड़ेगी और इसके left में a and b were standing face to face the shadow of a falls exactly to his left a की shadow उसके left में पड़ रही है अब left में इसकी पड़ रही है जानी कि जे a हुआ और ये b होगा find the direction in which b is facing तो b किस तरफ देख रहा है friends b देख रहा है नीचे को जानी की south friends right answer होगा south इसी के साथ friends आपकी type third shadow based खत्म हो रही है और इसी के साथ समापत हो रहा है आपका direction and direction and distance sorry friends next lecture में हम किसी और टापिक पर discuss करेंगे तो आज के लिए इतना ही thank you for us